जड़ित गयार थी, पी एस टेट दा फॉर्म ऑनलाइन खुद फिल करना चांदे हैं, बड़ी असानी नल फिल किता जा सकता है, मैं गूगल ते जाके सब तो प्रदा, पी एस ए बी पंजाब स्कूल एड़केशन बोर्ड, उसको पहला अखर, .ac.in, पी एस टेट फिल किता है ते मेरे कोल, पी एस टेट लॉग इन फॉर्म आ गया मैं सूँ, प्लिक करना हैं, एक प्लिक करनते तो अड़िसाम ने ए पेज खुल जानदा है, इस पेज खुल जानते तो अड़िसाम ने जो रिजिस्टरेशन नमबर नो एंटर करन लेकिया जानदा है, जेकर तुसी फर पहला रिजिस्टेशन नमबर है, तुसी इत्थे रिजिस्टेशन नमबर फिल करोगे, जहां हों तो पहला तुसी रिजिस्टर हो चुके हो, ते ओ वाला रिजिस्टेशन नमबर इत्थे फिल करोगे, पासवर्ट जो भी है तो अड़ा फिल करोगे, स्क्योर कोड सामने आ अखर हम तो छोड़े फिल करने हैं, जे कोई डीजे टांदी है, नंबर आंदा है ते ओ फिल करना है, इस तो बाद एते क्लिक कर दे हो, ते Remember Me Login, तुसी फिर अधी बार एडिट करना है फॉर्म ते आपने आप खुल जाएगा, बार बार तो आनो ए इंफॉमेशन फिल करने जरूरत नहीं पहेगी, क्योंकि मैं एए रडिजिस्टेशन नहीं कीता होया, इसलिए मैं New Form क्लिक करांगा, एछ ये गाकर रजिस्टर लिख्या होया है, मैं रजिस्टर ते क्लिक कीता, रोजिस्टर ते क्लिक करन तो बाद मेरे सामने रजिस्टेशन फ medidas firm कुल गया है, मै इते अपना नाम फिल करागा सब तो पहला registration form विच एफ्लिकेंट दा नाम जेड़ा के तो अड़े दसनी दे जान सेकेंडरी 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 एक एक को लेवल दसनी दे लेवल लुकिया जानदा है इस तरह दा question भी तो unfiction जा सकता है जहां ए इनफोर्मेशन तोड़ एक question solve करें दिछ help कर सकती है अच्छा email address तोड़ा अपना email address होवे का बेतर है अपना ही होना चाहिदा है अपना ही independent बनो उस तो बाद mobile number तुसी अपना फिल कर दे हो को किसे भी online form दी registration ले email ते phone number जो तुसी किते पर दे हो इस तरह दे form ते पर दे हो ते form already computer दस दिनदा है कि you are already registered जै तो उसी दूसरी बार registered होना चाहिदे हो कि गलती होंदी है तो अनू naturally ए चीजां चेंज करने हैं पर दिया है इसका मतलब है कि तो email address अथे phone number registration इस सब तो basic है इस तो बाद चौत्य नंबर ते secure code इते click करांगे code ओही code exact असली fill करता होंगे मैं fill कर दिता है U7OBIZ जिस structure विच इते लिखया है उससे structure विच fill कर दिता है इस तो बाद register only once even you want to apply for both paper of PSTAT जे तुसी paper 1 ते paper 2 जड़ा paper 1 है पंजमी तक दे और paper 2 अठमी तक दे विधियार्थियान उपड़ाओं लिजे teacher बनना है eligible होना है उदे ले है स्क्योर कोड फिल करन तो बाद इगल याद रखनी है जेकर refresh image ते तुसी क्लिक कर दें दे हो तो अन्हों स्क्योर कोड फिर तो दबारा फिल करना पड़ेगा ते registration एक बार ही होनी है बेशक्त तुसी paper 1 पेपर 2 लेई form फिल करना है declaration है के उपर दित्ती की information बिलकुल correct है जे गल्थ हों दी सूरत विच तो अड़ा कैंडी डेचर जो है और रिजक्त कर दता जाएगा इस नाव तो अन्हों सैमती देनी पढ़नी है जो सैमती दें देंदे हो इते क्लिक कर देंदे हो फिर इस नो तुसी submit से प्लिक कर देना है जिक यू है सेक्सेस्फुली रिजिस्टर इन पी एस टेक्ट यूर इजिस्टेशन आईडी और ओटीपी है एफसेंड तो इमेल आईडी और मॉबाइल लॉंबर काइंडी लॉग इन कंप्लीट दा फर्दर एक साथ जरूरी है के जो दो कुसी ओटीपी जनरेट होना है उसलिए जो दो करना है लेक्टीफ एपन करना है जल्दी ओपन करना है मैं पहला तो लैपटाप खोल के रखा सी इमेल जेडा मगा रिजिस्टर्शन परवाई है जिस इमेल ते और आईडी खोल के रखी है और चारी शोना बहु एक है ऐck प्लिक किता चाली सोला फिल हो गया ओके एपना पासवर्ड फिल करांगा पासवर्ड ली दिर्देश दिते गें पासवर्ड शुट भी फोर टू टैन करेक्टर्स ओके मैं पासवर्ड रख रहां हाँ आई टिंडा कदू फिर यहाँ पर दूसरी बारी वेरिफ़ई करना है दुबारा इते टिंडा कदू फिर इसको बाद प्रोसीड ते क्लिक करांगा सेव पासवर्ड मैं अपना पासवर्ड सेव करना चांदा हाँ फिर मैंनो बार बार एफिल नहीं करना पाएगा मैं सेव कर लिया है इस तो बाद इस पेज ते सब कुछ जिते क्रोस लगगा है इट मींज ओ पोर्षन फिल करना वाला तो डाफ जे बाकी प्या है इस दे खब्बे पास से तुसी देखोगे फिल एड़िट जनरल प्रोफाइल सब तो पहला इसनों प्लिक करो तो अड़िट सामने पेज खुल जाएगा जिस विच तुसी रिजिस्टेशन जिस नाम ते करवाई है ओ आ जाएगा उस तो बाद तो अड़िट बेसिक इंफुमेशन है जेड़िट अड़िकोल है ओ फिल करनी है यह पोर्शन फ्री करना बड़ा असान है क्योंकि आप्शन नाम दा लितिया गई है हन तीरत सिंग दर्शन को और सवरी दर्शन सिंग जो भी मैट्रिकोलेशन दें इस अर्टिकेट विच तो अड़ा पापा दा मदर दा नाम है शामिल ओ भी स्पैलिंग होने चाही दे हन जेंडर ओप्शन आजा दी है मेल, फीमिल, ट्रांसजेंडर आज सी जान दे हां के ट्रांसजेंडर नो रुथभा सारा राइट्स मिल गए हन Marital Status ते click करना है Option आजान दे तुसी click कर देना है जो भी option है Employed Employed और Not में Not ते click कर देता है इस तो बाद Unique Card Number Optional है जहें तुसी fill करना चाहो ता कर सकते हो चड़ना ता चड़ भी सकते हो Mother's Name category ते click करो सारी category जायन भी है याद रखना है category जेडी तुसी रिजर्वेशन अगे लेना जान तो अडेको सर्टिफिकेट ऑथेंटिक जो है सिर्फ वही फिल किता जावें कैटेगरी दुबारा चेंज नहीं हुंदी जन्रल कैटेगरी फिल कर देती मैं डेट ऑफ बर्थ जो मैट्रिकुलेशन दे विच है ठीक ते एज जो बंदी है नाल बढ़नी आएगी यह मैं डेट तेई नवंबर दोगजार फिल कर देती है इस तो बिना नाशनालिट इंडियन फिल कर देती है एग्जामीनेशन पिछला कोई पीस एस्टेट में देता है नो फिल कर देता है कैंडिडेट मेलिंग अड्रेस इस तो बाद अड्रेस फुल फिल करना है उस नंबर जिस्ते भी तो अड़े चिठी पतर करना है तो नाम टाउन दर नाम आप टाइप करना है क्लिक करोगे की अड्रेस फिल करके रख्या है ठीक एसे तरह डिस्टिक नेम जिमें जलंदर है ते मैं जलंदर कड़के उसनों क्लिक कर देता है जे मैं चौना हां के जेड़ा अड्रेस में इत्थे परिया है ओ ही पर्मानेंट अड्रेस है मेरा सेम है ते इत्थे क्लिक कर दो ते बाकी इंफोमेशन तो उनों फिल करना दी जरूरत नहीं पहेगी ऑलड़ी खुद पो खुद कंप्यूटर इंफोमेशन ले आएगा इस इसनों रीचेक करनों रीचेक करनों तो बाज ये कोई गलती है चेंज करनों फिर सेव ते कंटीन्यू नों क्लिक कर दो ते नेक्स पेज जनरल प्रोफाइल तो अड़ा कंप्लीट हो गया है तिक वला आ गया है तो बड़ा असान है दूसरा है अपडेट फोटो एंड सिग प्रेदी है फर एक्जांपल एक फोटो मैं रखनी है फोटो नो क्लिक की तफ इते ओपन ते आ गया ये मेरी फोटो इमेज इते आगी तो अपनी फोटो पहला अपनी कंप्यूटर ते सेफ करते जब पैंड राइव ते लगाते कंप्यूटर ते फाइल उते जाके ते तु सेफिक्टी यूर सिंग्जर सिग्नेचर पहला तो कगस्तने करके उस ते फोटो क्लिक करके ते अपने अपनों मेल करको जोड्रेस दॉडभाव चलधा है इवैल करनोमेल फिर टौणलोड कर लो डौणलोड करके दौणलोड विच जायो छूस फाइल एवज धीफो मैं इसलिए उसने बड़ा छोटा करके तुसी एडिट हो जानदा है, मुबाइल ते फोटो किछिके किसे को भी पुछलो एडिट हो जानदा है, एडिट करन तो बाद तुसी एक ओर्शन तो अड़ा कंप्लीट हो गया, सेट एक कंटीन्यू, लिक करांगे, पूरा हो गया, इस त और फोटो ते सिग्नेचर अप्लोडड़ ग्रीम वाला टिक मिल जाएगा, ग्रीम वाले टिक तो बाद तुसी नेक्स्ट स्टेप को तो अड़ा है कि तुसी टेपर एड अकैडिमिक क्वालिफिकेशन फिल करनी है, ठीक है, एक तुसी थार्ड वाला लिड़ा है, रेड है उसनों क्लिक करोगे, तो अड़े को पिछली सारी इंफोर्मेशन जड़ी फिल कीती है, वाजाएगी, तुसी इसनों रीचेक कर सकते हूँ, ठीक, रीचेक करन तो बाद, तीजा स्टेफ जड़ा रेड है, उसनों क्लिक कर तो, फ्री, प्री व्यू, अते, फॉर्म लॉक, यह सारी इंफोर्मेशन तुसी अच्छी तरह चेक कर लानी है, चेक करन तो बाद, एक डेकलारेशन है, डेकलारेशन रिच है, यह दस्या है, कि तुसा भी इंफोर्मेशन करेक्ट है, गलत हों दी सूरत रिच, सब कुछ ए तोड़ा फॉर्म जड़ा है, कैंसल किता जाएगी ते मैं पीटेट दे रूल्स ते रेगुलेशन तो जान हूँ है, यह देखके जे तुसी बैक कुछ जाना चांद है, अडिट करना चांद है, बैक जाओगे नहीं तर लॉग फॉर्म इसनों क्लिक कर दिता जाए, यह प्लीज एंशूर देट यूर एंटर्टेट इसनों क्लिक करांगे, हुन आगे तो अडे अप्लाइड पेपर, एक पेज खुलनते तो उनों इत्थे कुछ दिखाई में देगा, कब रहा नहीं है, अप्लाइड फॉर पेपर, ते प्रिंट जो ब्लू कलरदा है, उसनों क्लिक कर देना है, क्लिक करना तो बात तो अडे सामने एक पेज खुल ग प्रेफर करना चाहिदा है, एक बार मेनत कीती हुन दी है, दूसरा पेपर भी नाम ही दे दिता जानदा है, पर एसली वक्री जे तो तो अनों गाइडेंस चाहिदी है, तुसी कमेंट बॉक्स वेच लिख के पुछ सकने हो, उसने डिफरेंट वीडियो बिना दो मागा, के पेपर वान टू जा दोनों अलग लग क्यों चुड़ने हैं, अच्छा, एक एक प्राब्लम है, फॉर्म दे विच उसनों समझ लेना चाहिदा है, कबरा आना नहीं है, पेपर वान जिदो तुसी फिल कर दे हो, उसने लिजिबिल्टी कुछी जान दी है, पेपर वान जेना पेपर देना है, इथे स्लेक्ट टे क्लिक कर दे हो, ता डिकोल छे ओप्षिन आजान दिया है, यह छे ओप्षिन एथे तक कोई गडबड नहीं है, हाँ गडबड की है, कि सिक्स्त ओप्षिन जो ग्रेजुएशन विद अट लीस्ट 55% मार्ट्स एंड बैचलर ओफ एजु इथे ओवाली ओप्षिन नहीं है, इसे स्पेशल एजुकेशन लिखिया होया है, जिना ने इकल्ला पेपर वन परना है, उना नूँ कोई कबरा अंदी लोड नहीं है, वैसे किसे नूँ कबरा अंदी लोड नहीं है, उस दी मैं गल्दास दिनना है, क्यों, पेपर मैं 50% मार्क्स ते एटीटी किती होई है, इसनों क्लिक कर देना है, जे कर तुसी बैचलर ओफ एजुकेशन किती होई है, अट लिस्ट 50% मार्क्स, जे कर तुसी तीजी कटा करीदें भी हो, इसनों अच्छे तरह पढ़ लो, ते वेखो के तुसी 4-year बैचलर जे कर कम्प्लीट होई है, कोई बैच मेरे ख्याल में हजे कम्प्लीट होया होईगा, एग दो ऑप्शन बचलिया है, और एग्जामपल मैं बी एड किती होई है, मैं बी एड नो इते क्लिक कर लिया, मेरे एग एलिजीबिल्टी आ गई, इते तक कोई समस्या नहीं है, छी, समस्या किते है, प पर वन भीच त वन कोई चोइस नहीं है, पर टू दे विच विचे दो स्ट्रीम है, एक साइंस स्ट्रीम है, साइंस्ते मैठ स्ट्रीम उस्नों किया गया है, सोशल साइंस्स्त्रीम है, कमर्स वाले स्टू इप्रॉनेट्ट्स नो एक प्रॉब्ल suggestion कि कृतर पर-रनitives, को सब एक सोशल साइस है ते जे तो अड़ा मैथ ए साइस ए टीचिंग ओब मैथ इटिंग ओफ आइस फिजिक्स बायो कमिस्ट्री एवाले सब्जेक्ट उसी पड़े होए हम ठीक ते फिर तुसी मैथ ए साइस बाली स्टीम लोग है क्योंकि 60 मार्च दा एक पेपर आना है 60 मार्च वाही पेपर ए आना है 30-30 मार्च दे जो कॉश्च्र कोंड आ लयू है तो तो यह संत अशुल साइस और मैं सोशल साइस प्लीक करता है अगय जड़ी सल्द़ी गडबड और है tamp संप आ आँप्शिक इन्य ड़ूरत नहीं है तो गल्ती वोणा दी और साय कुर्ट करेंगे त तो अनो हक मिलदा है, तो अनो राइट मिलदा है, तो अनो जस्टिस मिलदा है, एधी फोटो तुसी क्लिक करके रख सकते हो, जे तुसी पर आधन दिया है, प्राब्लम किया है एधे विच्छे, जे लिए स्टुडेंट्स ने बैचलर आफ एजूकेशन दो साथ दी किती इसलिए असी ए चूज कर सकते हैं, जब दूसरा जिना ने बैट दो साल दी किती है, उना मिद्यार क्यानों, ए दस रहा है, ग्रैजुएशन विद एट लिस्टी परसेंट मार्क्स पास्ट और अपीरिंग इन फर्स्ट येर बैट स्पैशल एजूकेशन, ए दो विच्छो उसी कोई एक चूज कर लो, मेरे ख्याल चे इते गलती होई है, इते दूर टू येर डिप्लोमा दी थांते, जान बीयड आना होएगा, नहीं, जे कर ए नहीं आना तर अदरवाइस पर शेमी आप्शन बनेगी, ग्रैजुएशन विद एट लीस्ट फिफ्टी परसेंट मार और जेड़े बीयड वाले दो साल वाले हन, वो Special Education इसनों क्लिक कर दें, कारण की है कि इते बीयड लिख्या होया है, और फिफ्टी परसेंट मार्क्स कारण की है, उसला कारण सुनलो, बीयड सेकेंड येर वाले आने, दो साल वाली बीयड वाले ने, क्यों ये परना है, क्य पर ही है उस विच सिक्स्थ ऑप्शन जड़ी है वो बैचलर ओफ एड्यूकेशन दी है लेकिन पहली जो अप्शन है ओए टीटी जहां डी अट हो वाले आदी है सो एस दी गाइडलाइन ते कि जिसने फर्म कंस्टक्ट कीता है वो ऑप्शन उससे ओडर चे रखेगा उसको लोग सिर्फ एथे रखन विच गल्फी हो गई है सो तो अनुदिशा अपनरदेश एही ने कि जिना ने दो साल दी बीड किती है ओँ छेमी ऑप्शन ग्रैजुएशन विद अट लेस्ट फिस्टी परसेंट बाक्स और पास्ट अपेरिंग इन फर्स्ट येर बीड और है न इसली कबराना नहीं है जे तुसी एक साल पूरा क यहां तुसी पूरी बीड कर ली है नुशिक्स नो आपाँ क्लिक कर दता है सो एथे सब तो बड़ी प्रॉब्ल्म जेटी टेक्निकली विद्यारती केंडी डेट जो कबरा आ रहे हैं तो कबरा रहे हैं जरूर नहीं है फोटो इसली जरूर क्लिक कर लो अकेडमिक देल परनी बड़ी अर्षान है सीने स्केंडली प्लस टू एथे क्लिक करो यह रा जाएगा जिस साल विच उसी प्लस टू पास किती है उसनों क्लिक करो 2016 बोर्ड केड़ा है पंजाब स्कूल एजूकेशन बोर्ड जो मेरा सी रिजर्ट मार्क्स है टोटल किने सी पंसो इचों, तिनसो मार्क्स टिफिल करते, परसेंटेज यह थे क्लिक करोगे खुद खुद क्लिकलेशन हो जाएगी, ग्रैजुएशन ते क्लिक करो किस साल कीती है, पेड़ी युनिवरस्टी तो गुरुनाद दे युनिवरस्टी अमसर, सोना सो मैक्सिम मार्ट सी हजार आए, कितनी गल्कुलेशन उनने खुद कर लेनी है, ठीक, इस तो इलावा, इस तो बाद, कॉलेज इंस्टिउशन जिस तो तुसी बैचलर डिगरी, और सोरी, बी एड जान, एटी जान, बी एलड किती होई है, डिप्लोमा क्लिक करो, स्टेट आ जाएगी, जिवे मैं जाब, जाब ते क्लिक किता, डिस्टिक जलंदर पूरा परना है, तुसी केड़ी युनिवरस्टी, जापॉलेज, बुरुनांग देग युनिवरस्टी, पीन कोड फिल कर देना है, रिजल्ट की है, ए जलूरी है, पास है के अपीरिंग है, जेरे हजे, दो स्मिस्टर कर च कर चके हैं, ओ अपीरिंग ते क्लिक करेंगे, दूसरे, जेरे पूरा कर चुके हैं, पास, फोल, स्मिस्टर दा रिजल्ट आ चुका है, ओ पास ते क्लिक करेंगे, किन्ने परसेंटेज हैं, ए तो दुसी परसेंटेज सिद्धे फिल कर देने हैं, ठीक, 60%, इससे तरहां हैं, डिस्टिक केड़ी है, सारी इंफोर्मेशन रिपीट हो रही है, इत्थे जुरूरी है कि पास के अपीरिंग, for example, मैं इत्थे अपीरिंग लिख्या हुया है, ए अपीरिंग को बाद इत्थे, इट मीन्स के जिड़े है, परसेंटेज मार्क से नहीं फिल होंगे, I hereby verified क ए इंफोर्मेशन कोरेक्ट है, तो कोई फालस इंफोर्मेशन नहीं दित्थे गी, एक वारी तुस्य इस इंफोर्मेशन दुबारा चेक कर लेना है, चेक करना तो बाद फिर अपडेट कर सकते हो, इत्थे, ठीक, मैसेज, प्लीज टिक अंडर टेकिंग पैरा, ओके, देख इस तो बाद तुसी अपडेट करना है, अपडेट करना तो, यह डिटेल सेक्सेस्वली अपडेट, ओके, चेक, सब तो ज़रूरी गल है कि तुसी प्रिंट हर हलत लेना है, प्रिंट ते क्लिक करोगे, जे मॉडिफाई करना चालना है, मॉडिफाई ते, पे नाओ वो इस ते क्लिक करके, तुसी ए सारी इंफोमेशन, एक वरी चेक करना है, किसे बॉर्दर सिस्टरों तो वैरीफाई करवा सक दे हूँ, छे ठकके हों अवरं दबारा लॉग इन करके कर सक दे हो, व सारी इंफोमेशन करना तो, बात युठेट रिंट परिंट होगेगा है, फि तो से रिंट ते क्लिक करो ते अपने प्रिसीबिगें